तो लगातार इस रेस्क्यू ऑपरेशन पर नजर गड़ी हुई है और बताया जा रहा है कि रेस्क्यू के लिए अब दिल्ली से टीम आ रही है। दिल्ली से आ रही है सात टेक्नीशियन की टीम, हाईटेक मशीनों के साथ पहुंचेगी टीम। रेस्क्यू ऑपरेशन के कुछ घंटे बेहद अहम माने जा रहे हैं। तो ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, अपडेट आपको दे रहे हैं। तो रेस्क्यू के लिए दिल्ली से टीम आ रही है। बताया जा रहा है कि दिल्ली से सात टेक्नीशियन की टीम जो है वो टनल पर पहुंचेगी। सिलक्यारा टनल में रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है और हाईटेक मशीनों के साथ ये टीम पहुंचेगी ताकि जो चुनौतियां देखने को मिल रही हैं उसे खत्म किया जा सके, उन मजदूरों को बाहर निकाला जा सके। रेस्क्यू ऑपरेशन के कुछ घंटे बेहद ही अहम माने जा रही हैं क्योंकि सबकी निगाहें टिकी हुई हैं कि कब वो मजदूर इस टनल से बाहर आएंगे। और अब बताया यही जा रहा है, बड़ी खबर इस वक्त की है, अपडेट आपको दे रही है कि अब रेस्क्यू के लिए दिल्ली से टीम जो है वो सिलक्यारा टनल पर पहुंचेगी और दिल्ली से सात टेक्नीशियन टीम जो है वो पहुंचेगी। और किस तरीके से पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन किया जा रहा है उसके लिए अब हाईटेक मशीनों के साथ ये टीम पहुंचेगी ताकि जल्द से जल्द ये रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा किया जाए। रेस्क्यू ऑपरेशन के कुछ घंटे जो हैं वो बेहद ही अहम माने जा रहे हैं क्योंकि इस कुछ घंटे में ही बताया जा रहा है कि जो मजदूर फंसे हुए हैं उन्हें निकालने का काम जो है वो शुरू हो जाएगा क्योंकि युद्ध स्तर पर काम किया जा रहा है, पूरी रात ये काम चला है जिससे कि जो 12 मीटर की दूरी है उसे खत्म किया जा सके। लेकिन सरिया को हटाने में जो चुनौतियां देखने को मिल रही हैं उसे खत्म करने के लिए अब रेस्क्यू की, आपको बताते चलिए, रेस्क्यू के लिए दिल्ली से टीम आ रही है और साथ ही दिल्ली से ये जो टीम आ रही है वो सात टेक्नीशियन टीम आ रही है। और बताया जा रहा है कि जो हाईटेक मशीनें हैं उसी के साथ ये टीम पहुंचेगी ताकि जल्द से जल्द उस सरिया को हटाया जा सके और उन मजदूरों को बाहर निकाला जा सके। लगातार मुश्किलें देखने को मिल रही हैं और बताया जा रहा है कि जो ये पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है इसके कुछ घंटे जो है वो बेहद ही अहम माने जा रहे हैं क्योंकि लगातार सबकी निगाहें इस रेस्क्यू ऑपरेशन पर टिकी हुई हैं। सीएम पुष्कर सिंह धामी भी लगातार नजर बनाए हुए हैं। तो थोड़ी देर के लिए पूरा ये रेस्क्यू ऑपरेशन रुका हुआ है। सरिया आने से ये रेस्क्यू रोका गया है। ड्रिलिंग के रास्ते में ये सरिया आया है, रेस्क्यू में लग सकता है और वक्त। बताया जा रहा है कि सरिया को हटाने का जो काम है वो किया जा रहा है, पूरा प्लान तैयार हो रहा है उसके लिए एनडीआरएफ के अधिकारी जो है वो टनल में मौजूद है। ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, अपडेट हम आप तक पहुंचा रहे हैं। सरिया आने से रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो फिलहाल रोका गया है, उसके लिए पूरा प्लान तैयार किया जा रहा है कि कैसे इस सरिया को हटाया जाए ताकि जो 12 मीटर की दूरी बची हुई है उन मजदूरों तक पहुंचने के लिए उसे खत्म किया जा सके और उन सभी 41 जिंदगियों को उस टनल से बाहर निकाला जाए। तो एक एक तस्वीर हम आप तक पहुंचा रहे हैं, पल पल की अपडेट भी हम आप तक पहुंचा रहे हैं किस तरीके से ये पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। हालांकि जो सरिया बीच में है जिसे हटाने का काम किया जा रहा है, साथ में अब ये भी जानकारी मिल रही है कि दिल्ली से टीम जो है वो हाईटेक मशीनों के साथ पहुंच रही है ताकि जो मुश्किलें, जो चुनौतियां देखने को मिल रही हैं इस दौरान उसे पूरी तरीके से खत्म किया जा सके, क्योंकि सबको इसी बात का इंतजार है कि जल्द से जल्द अब जो मजदूर हैं टनल के अंदर फंसे हुए हैं, आज बारहवां दिन है, अब वो मजदूर जो है उस टनल से बाहर आ जाएं। इसी के लिए युद्ध स्तर पर काम किया जा रहा है और सात टेक्नीशियन टीम जो है वो दिल्ली से पहुंचेगी और सिलक्यारा टनल पर, ताकि उन हाईटेक मशीनों के जरिए जो मुश्किलें आ रही हैं, जो दिक्कतें आ रही हैं, उन्हें दूर किया जा सके और जल्द से जल्द इन मजदूरों को उस टनल से बाहर निकाला जाए। लगातार हमारे तीन सहयोगी हमारे साथ बने हुए हैं, अनुपम भी हमारे साथ है, सत्येंद्र भी हमारे साथ बने हुए हैं और दीपांकर भी हमारे साथ बने हुए हैं। आ, सबसे पहले अनुपम अनुपम का रुख कर लेंगे। अनुपम, क्योंकि बताया जा रहा है जो सरिया को हटाने का जो प्लान तैयार हो रहा है और दूसरी बात यह भी बताई जा रही है कि अब दिल्ली से आ, सात टेक्नीशियन टीम जो है वो हाईटेक मशीनों के साथ पहुंचेगी ताकि जो मुश्किलें आ रही हैं, जो दिक्कतें आ रही हैं, उन्हें खत्म किया जा सके।
देखिए चांदनी, आपकी बात का जवाब दूं, आपके सवाल का जवाब दूं, लेकिन उससे पहले एक महत्वपूर्ण तस्वीर मैं दर्शकों को दिखाऊंगा। मैं कैमरामैन से कहूंगा जरा इन पहाड़ियों की तस्वीर दिखाइए। इन पहाड़ियों को देखिए जरा चांदनी, आप और तमाम दर्शक देखें, इन पहाड़ियों पर सूरज की रोशनी पड़ रही है, आज के सूरज की रोशनी पड़ रही है और यहाँ पर रोशनी सूरज की है, लेकिन ये सूरज की रोशनी वो इकतालीस मजदूर नहीं देख पा रहे हैं जो इस टनल के अंदर पिछले बारह दिन से हैं। वहां पर बल्ब की रोशनी है, लाइट की रोशनी है, लेकिन ये सूरज की रोशनी वहां नहीं पहुंच पा रही। हम सब ये दुआएं कर रहे हैं, लोग ये उम्मीद लगाकर बैठे हैं कि आज वो महत्वपूर्ण दिन है, आज वो पल है जब ये रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा होगा और वो मजदूर बाहर आकर इस सूरज की रोशनी को देख पाएंगे। क्योंकि वो जरूरी इसलिए भी है कि इतने लोग दुआएं कर रहे हैं, उनके परिवार के लोग लगातार कह रहे हैं कि अब रेस्क्यू ऑपरेशन सफल हो जाएगा और लगातार उम्मीद लगाए हुए हैं। आपने जो महत्वपूर्ण सवाल किया, देखिए सबसे महत्वपूर्ण ये है कि रेस्क्यू ऑपरेशन आज सुबह चार बजे जिस तरीके से सरिया को काटा गया था, क्योंकि वो खाली सरिया थी, इस बात को हम लगातार बहुत आसानी से दर्शकों के लिए समझा रहे हैं ताकि वो इस पूरे ऑपरेशन में जो अड़चन है उसको समझ पाएं। तमाम चैनल्स अलग अलग थ्योरी, अलग अलग चीजों की कहानियां बताने की कोशिश जरूर कर रहे होंगे, लेकिन सरल भाषा में News18 उत्तर प्रदेश आपको यहां पर बता रहा है कि जो सरिया है, जो सरिया पार्ट था जो कि बारह मीटर पहले था, उसको यहाँ पर सरिया को मैनुअली काट दिया गया और वो सरिया हट गया था। लेकिन अब जब पाइप डाले जाने हैं, अगर मशीन से आगे बारह मीटर पाइप डाले जाने हैं, तो सरिया जो है वो पिलर में है और मलबे में उलझा हुआ है। अब उसको हटाना है, उसको हटाना इतना आसान नहीं है क्योंकि अंदर जाकर के आप जो है वहां पर किसी मशीन के जरिए उसको नहीं हटा सकते हैं, आपको मैनुअली हटाना पड़ेगा और उसमें फिर एक लंबा वक्त लगेगा। इसीलिए शायद ऑफिशियल्स ने वहां पर ऊपर ब्रीफ किया होगा और जो नई टेक्निकल टीम जो आएगी, जो सात सदस्यीय आप टेक्निकल टीम बता रही है दिल्ली से आ रही है, अगर वो आती है तो फिर आप मान के चलिए कि आज भी ये रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा नहीं हो पाएगा। अगर वो टेक्निकल टीम आकर के यहाँ पर कमान संभालती है या इक्विपमेंट्स कुछ नए आते हैं, क्योंकि उसमें एक लंबा वक्त लगेगा और उसके बाद फिर उस पिलर के मलबे को हटाया जाएगा जिसमें सरिया उलझी हुई है और उसके बाद फिर पाइप डाले जाएंगे, जिसमें पाइप डालने में तकरीबन एक पाइप में तीन घंटे का वक्त लगता है, दो पाइपों को डालने में छह घंटे का वक्त लगेगा, अगर मशीन को बाहर आने में डेढ़ से दो घंटे का वक्त लगेगा पूरा। तो ये यानी कि आठ दस घंटे और दिल्ली से आने में।
बिल्कुल अनुपम, और ये समझना बेहद जरूरी है कि जिस हिसाब से आप बता रहे हैं उससे तो और भी वक्त लग सकता है सरिया को हटाने में, और जिस तरीके से पूरा प्लान बनाया जा रहा है ताकि उन मजदूरों को बाहर निकाला जा सके। सत्येंद्र भी हमारे सहयोगी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। सत्येंद्र, जरा बताइएगा कि जो मजदूर अंदर फंसे हुए हैं, रात से लेकर अब तक क्या उनसे कोई बातचीत हो पाई है क्या?
बिल्कुल, मैं आपको जो आपने सवाल किया उससे पहले मैं एक छोटी सी जानकारी आपको देता हूं कि जो 800 mm के जो पाइप के आगे जो गार्डर आ रखा है, आखिर में वो क्यों नहीं टूट टूट पा रहा है, क्यों जो एनडीआरएफ के जो जवान वहां पहुंचे हैं, लेकिन क्या कारण है कि वो अभी तक उसे नहीं तोड़ पाए। इसका अभी जो सूत्रों के हवाले से जो हमारे एनडीआरएफ के एक दो जवानों से अभी बातचीत हुई तो उन्होंने हमें जो बताया जिस तरीके की वहाँ पर उनको दिक्कतें आ रही है, उन अड़चनों को मैं पहले अपने दर्शकों को बताता हूँ कि क्या आखिर वो अड़चन है कि एनडीआरएफ एक ट्रेन जो आर्मी मानी जाती है, इस ऐसे जो रेस्क्यू अभियान के लिए सबसे दक्ष और सबसे ट्रेन मानी जाती है, उनको किस तरीके के जो दिक्कतें आ रही है, मैं वो छोटी सी उसको बताना चाहूँगा। क्योंकि एनडीआरएफ के जो जवानों से हमने जो अभी बातचीत की, उन्हें ऑफ the record में बताया कि वहाँ पे जो 800 mm का पाइप है, उस पाइप के अंदर जब वो जा रहे हैं तो उनके पास जो मशीन है, जो अभी आयरन कटर की मशीन थी और जो जिससे कि उन्होंने सरिया काटा, लेकिन उसमें सबसे बड़ी दिक्कत है कि जैसे वो आयरन कटरिंग कर रहे हैं तो उसके साथ जो वहाँ पे गैस उनको आ रही है तो उनको ऑक्सीजन की भी दिक्कतें आ रही थी। तो वो आयरन कटर तो उन्होंने, क्योंकि छोटी मशीन उनके पास थी तो उन्होंने उसे काट दिया, उस वहाँ उसे वहाँ से हटा दिया, लेकिन ऑक्सीजन के लिए बार बार उनको बाहर आना पड़ रहा था। जैसे ही वो आयरन कटिंग कर रहे तो दो से तीन, तीन से चार मिनट वो अपना काम कर रहे हैं, उसके बाद फिर वो बाहर अपने बाहर अपने को पुल कर रहे थे, तो उसके लिए वो वाली दिक्कतें उनको सामने आ रही थी। इस और अब जो बड़ी दिक्कत जो एक गार्डर बड़ा बताया जा रहा है, गार्डर पे सरिया भी है, तो उसके लिए सबसे बड़ी जो दिक्कत अब सामने आ गई है कि गार्डर काटने की जो मशीन है वो बड़ी मशीन है इनके पास आया, और उस गार्डर काटने की जो मशीन है वो बड़ी है, और वो जब अपने साथ उसको लेके गए हैं तो वहाँ पे उनसे काम नहीं हो पा रहा है, क्योंकि 800 mm का ही पाइप है, उसमें वो ना हिल पा रहे हैं ना अपने को कोई सही ढंग से इसमें काम कर पा रहे हैं। और ऑक्सीजन के भी उनको ज़्यादा दिक्कतें हो रही हैं। उन्होंने गोप्रो कैमरे लेके गए हैं तो गोप्रो कैमरे में जो अभी उनको दिखा तो वो गार्डर बड़ा बताया जा रहा है कि ऐसा हल्का नहीं है, जिस कारण से जब यहाँ पे डीएम यहाँ पे पहुँचे तो जिलाधिकारी ने जो सूचना आगे अपने अधिकारियों को जब दी तो उसी के बाद एक एक्शन और प्लान जो तैयार हुआ कि दिल्ली से भी एक एक्सपर्ट की टीम यहाँ पे पहुँच रही है और करीब सात जो एक्सपर्ट कुछ ही देर बाद यहाँ पहुँचेंगे और जो वो गार्डर है उसको काटेंगे और उसके बाद फिर रेस्क्यू का काम शुरू होगा। फिर फिर आपने जो सवाल किया था कि जो उनसे बातचीत की बात की थी, क्योंकि बातचीत जो छः एम एम का जो पाइप है उस पाइप के अंदर से वो जो लाइफ लाइन का पाइप है उसके अंदर से उनको लगातार क्योंकि उसको भोजन दिया जा रहा है। कल जब बात हुई थी तो उनको जो अंदर फंसे जो लोग हैं उनको उनके जो अंडर गारमेंट्स हैं उनको भी भेजा गया था, उनको कपड़े भेजे गए थे, खाना लगातार उनको जा रहा है वहाँ से। इसी वहाँ एक कैमरा भी इंस्टॉल किया गया है, वहाँ माइक्रोफोन इंस्टॉल किया गया है और यहाँ पे जो एक ऑफिस तैयार किया गया है तो उन वहाँ से जो उनके परिजन हैं उनको लगातार उनसे बातचीत कर रहे हैं। उनको जो बाहर की जो जिस तरह के रेस्क्यू अभियान चल रहा है उनको पल पल की उनको जानकारी दी जा रही है। डॉक्टर्स उनको से लगातार बातचीत कर रहे हैं, क्योंकि कल डॉक्टर की टीम, डॉक्टर ने वहाँ पे जो, जो इकतालीस लोग वो अंदर फंसे हैं उन एक एक से बातचीत की, उन, उनसे उनकी जो हालत पूछी, उनकी जो तबीयत पूछी कि किस तरीके के वो हालत है। यहाँ पे मनोचिकित्सक भी यहाँ पे पहुँचे हैं, वो भी उनसे लगातार बातचीत कर रहे हैं कि किसी भी प्रकार से उनको कोई दिक्कत तो नहीं है। अभी मैं आपको एक सीधे एक तस्वीर दिखा सकता हूं कि सामने आप देख सकते हैं कि एनडीआरएफ के ये वही जवान हैं जो अभी कुछ देर पहले टनल के अंदर गए थे और वहां पे उन्होंने, यही वो जवान है जिन्होंने सरिया का एक गुच्छा काटा था। उनके हाथ में आप स्ट्रेचर देख सकते हैं कि ये वही स्ट्रेचर हैं जिन जिन स्ट्रेचरों से जो अंदर फंसे लोग हैं, जब टनल आर पार हो जाएगी, एक स्केप टनल बन जाएगी, तो स्केप टनल के में इन्हीं स्ट्रेचरों के जरिए वो लोगों को बाहर निकालेंगे। लेकिन अब एक जो अड़चन सामने आ गई है, उस अड़चन को देखते हुए एनडीआरएफ के जवान एक बार फिर अपनी रणनीति यहाँ पे तैयार कर रहे हैं। भले ही दिल्ली से भी एक्सपर्ट की टीम आ रही है, लेकिन बावजूद एनडीआरएफ के जवान अभी भी अपने एक रणनीति तैयार कर रहे हैं। उनके अधिकारी उनको से कुछ ब्रीफ कर रहे हैं और उसके बाद हो सकता है एक बार फिर एनडीआरएफ की जवान एक बार फिर कुछ ट्राई करें, जो टनल है, स्केप टनल है, उसके अंदर जाएं और हल्का सा ये कुछ ट्राई करें कि जो गार्डर सामने आ गया, जो एक अड़चन सामने आ गई है, उस अड़चन को किसी भी प्रकार से दूर करने की कोशिश करें। लेकिन अभी जो उम्मीदें जताई जा रही है कि अब दिल्ली से जो एक्सपर्ट की टीम आ रही है और जो एक्सपर्ट की टीम अब यहाँ पे काम करेगी, उसके बाद ही एक बार ऑगर मशीन यहाँ यहाँ चलेगी और जो 12 मीटर की एक दूरी है उस दूरी को पार करेगी। जी।
बिल्कुल सत्येंद्र, आपके पास वापस लौटूंगी। दीपांकर भी हमारे सहयोगी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। दीपांकर, अब सिर्फ 12 मीटर की दूरी है, लेकिन इस 12 मीटर की दूरी को तय करने के लिए तमाम मुश्किलें, तमाम चुनौतियां देखने को मिल रही हैं। क्या-क्या और मुश्किलें आ रही हैं दीपांकर इस पूरे रेस्क्यू ऑपरेशन में?
अब बिल्कुल, क्योंकि कल शाम चार बजे जब भास्कर खुलबे यहां पर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने आए थे तब इस बात की उम्मीद थी कि आठ बजे तक एक बड़ी सक्सेस मिलेगी और वो भी इस बात को लेकर बड़े आश्वस्त थे कि आठ बजे तक वो एक अच्छी खबर लेकर आएंगे। लेकिन अभी जो सुबह का आठ बजने वाला है और कोई ऐसी खबर पिछले आठ सोलह घंटों में नहीं आई है कि कुछ रेस्क्यू ऑपरेशन बहुत आगे बढ़ा हो। अब जिस तरह सत्येंद्र बता रहे थे कि एक एक्सपर्ट टीम दिल्ली से यहां पर पहुंचेगी, सुबह सुबह डीएम यहां पर पहुंचे थे, मुख्यमंत्री खुद मातली में मौजूद हैं, तो नई टीम के आने का साफ मतलब है कि अभी इस ऑपरेशन में थोड़ा और वक्त लगने वाला है। और जो बात हम कल रात दस बजे कर रहे थे कि अगर मगर पे अभी ये पूरा ऑपरेशन है, ऑपरेशन में कहीं पर कोई कमी प्रशासन, सरकार और एजेंसीज की तरफ से नहीं है, लेकिन क्या होगा और क्या नहीं होगा और कितना वक्त और लगेगा, ये सब कुछ इस बात पर निर्भर करता है कि मशीन किस तरीके यहां पर काम करती है, जो टीम यहां पर पहुंचेगी उसे कितना वक्त लगेगा। और वो जो बारह मीटर की बात आप कर रही हैं, उस बारह मीटर को क्रॉस करने में अभी क्या-क्या दिक्कतें आएंगी, अभी ये कह पाना बेहद मुश्किल है। कल दिन भर हमने देखा, इस बात की पूरी उम्मीद थी कि देर शाम तक या देर रात तक यहां पर कोई सक्सेस मिलेगी, वो सक्सेस मिल नहीं पाई। और अब आज दिन, आज का दिन है, बारहवां दिन है बारह तारीख के बाद, और आज एक बार फिर से उम्मीद की जा रही है कि चीजें बेहतर होंगी और एक्सपर्ट्स की टीम यहां पर पहुंचेगी। लेकिन एक निश्चित समय दर्शकों को बता पाना कि कब वो इकतालीस मजदूर बाहर निकलेंगे, ये अभी भी नहीं कहा जा सकता। इसके लिए सिर्फ और सिर्फ अभी इंतजार करना पड़ेगा जब तक यहां मशीन काम नहीं करती। और ये बारह मीटर में जब तक ह्यूम पाइप इंसर्ट नहीं हो जाता तब तक हम सिर्फ यही कह सकते हैं कि हमें इंतजार करना पड़ेगा उस अच्छी खबर का कि अंदर से इकतालीस मजदूर बाहर आएंगे। चांदनी।
बिल्कुल दीपांकर, ये वाकई कह पाना मुश्किल है कि कितना और वक्त लगेगा कि जब ये पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन कंप्लीट हो जाएगा। आ, सहयोगी अनुपम भी लगातार हमारे साथ बने हुए हैं। अनुपम, क्या जानकारी?
देखिए, बड़ी खबर यहां पर सूत्रों के हवाले से, जिस तरीके से चांदनी आप बता रही थी, सात सदस्यीय टेक्निकल टीम, आपको बता दें कि कुछ और जगहों से भी टीमें आने की जानकारी यहां पर मिल रही है। बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, दिल्ली से टेक्निकल टीम के साथ साथ कुछ टीमें बाहर से भी आ सकती हैं, ये जानकारी आपको बता दें कि कुछ जानकारियां मिल रही हैं कि कुछ एक्सपर्ट्स को, क्योंकि जिस तरीके से वो बारह मीटर का जो हिस्सा है उसको दो पाइपों छह छह मीटर के जो दो पाइप हैं वो अंदर क्रॉस कराने हैं, तब ये पूरा एस्केप टनल पार पार होगा। और उसमें जिस तरीके से व्यवधान आया है, क्योंकि टेक्निकल टीम जो इक्विपमेंट्स ला रही है उसमें कई विदेशी इक्विपमेंट्स भी हैं, विदेशी इक्विपमेंट्स भी हैं जिनके जरिए वो ड्रिलिंग के जरिए या किसी और मेथड के जरिए कैसे जो पिलर में सरिया उलझा हुआ है, फंसा हुआ है, मलबे के साथ है, उसको हटाएगा सामने से, ताकि वो बाकी ऑगर मशीन के जरिए दोनों पाइप वहां पर अंदर जा सकें, ताकि वो आर पार हो सकें। और कुछ और राज्यों से आपको बता दें कि जो जानकारी मिली है कि केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी और उनकी टीम ने संपर्क किया है महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में कुछ जो एक्सपर्ट्स हैं उनसे बात की है और साथ ही साथ जो एक्सपर्ट्स यहां पर विदेश से आए हुए हैं, बाहर से आए हुए हैं, उनसे वीडियो कॉलिंग पे कुछ बातचीत हुई है। तो जानकारी सूत्र हमें दे रहे हैं, क्योंकि जब जिलाधिकारी उत्तरकाशी यहां पर आए थे तो उनको पूरी वास्तु स्थिति से अवगत कराया गया और उसके बाद जो रिपोर्ट दी गई है, जो जानकारी दी गई है, वो भी ऊपर जानकारी दी गई है और इसके आधार पर मुख्यमंत्री पुष्कर धामी को भी अब वास्तु स्थिति से ब्रीफ कर दिया गया है, क्योंकि कल जिस तरीके से चार बजे की स्थितियां थी, उसके बाद जो मुख्यमंत्री को या चीफ मिनिस्टर के कार्यालय में जो जानकारियां ब्रीफ की गई थी, उसके बाद मुख्यमंत्री यहां पर शाम को छह बजे उत्तरकाशी आ गए थे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि तब यह उम्मीद थी कि ये बारह मीटर की दूरी देर शाम तक या देर रात तक कवर कर ली जाएगी और फिर उसके बाद मजदूरों को लाया जाएगा और उनको अस्पताल में भर्ती करा दिया जाएगा। चिन्यालीसौड़ में जो अस्पताल बनाया गया है, जहां पर पुष्कर धामी उन मजदूरों से मुलाकात करेंगे। ये सारी चीजें इन प्रोसेस में के हिसाब से ही मुख्यमंत्री यहां पर आए थे। अब यहां पर यह है कि क्योंकि अभी इस पूरे रेस्क्यू ऑपरेशन में कुछ घंटे का वक्त नहीं, एक लंबा वक्त भी लग सकता है, क्योंकि वो पिलर में जो सरिया उलझा हुआ है, अगर वो इतनी जल्दी ब्रेकअप नहीं होता है, टूटता नहीं है, और जैसा कि टेक्निकल टीम अगर दिल्ली से आती है, अगर बाई एयर आती है, तो भी उसको आप मान के चलिए कि छह से सात घंटे का वक्त लगेगा। अगर बाई रोड आती है तब भी इतना ही, इससे ज्यादा वक्त लग सकता है। तो आप ये मान के चलिए कि आज शाम या आज देर रात तक ही ये रेस्क्यू ऑपरेशन कामयाब हो पाएगा या सफल हो पाएगा, या फिर कल तक के लिए भी ये रेस्क्यू ऑपरेशन खिंच सकता है। इसमें कोई बड़ी बात नहीं होगी, क्योंकि जब तक वो टेक्निकल टीम या एक्सपर्ट्स के रिएक्शंस यहां पर नहीं आ पाएंगे, तब तक इस मलबे को, पिलर को जो जिसमें सरिया भी है वो हटेगा नहीं सामने से, तब तक वो बारह मीटर के लिए पाइप चांदनी अंदर नहीं जाएगा और मजदूर जस की तस इकतालीस मजदूर अंदर ही फंसे रहेंगे। सबसे बड़ी बात यह है कि जो एक्सपर्ट्स हैं और जो अलग-अलग राज्यों में जो एक्सपर्ट्स हैं, क्योंकि इस तरीके से पिलर को क्रैक करने के लिए कि कैसे इतनी दूरी पर, क्योंकि पाइप अंदर पड़ा हुआ है, पाइप के अंदर से जाके पिलर को क्रैक कैसे किया जाए, तो वो चीज जो है ये यहां पर पॉइंट आउट की जा रही है। मैनुअली उसको तोड़ना इतना आसान नहीं है, उसमें एक लंबा वक्त लग सकता है और उसके लिए अंदर जाकर के मैनुअली उसको तोड़ने के लिए वेल इक्विप्ड इक्विपमेंट्स की जरूरत होगी, जो कि शायद अभी इनके पास मौजूद नहीं है, जैसा एनडीआरएफ के सूत्र बता रहे हैं। क्योंकि एनडीआरएफ को हम जानते हैं, आप भी जानती हैं कि तकनीकी रूप से बहुत दक्ष माना जाता है।
बिल्कुल अनुपम, एक लंबा है, लंबा प्रोसेस है, क्योंकि दिल्ली से भी जो टेक्नीशियन की टीम पहुंच रही है, अलग-अलग जगहों से भी टेक्नीशियन की टीम पहुंच रही है, जैसा कि आप बता रहे हैं, इस हिसाब से एक अनुमान लगाया जा सकता है कि थोड़ा और वक्त लग सकता है।
और लेकिन यहाँ पर।
अ, सत्येंद्र जी बताइए क्या अपडेट?
बिल्कुल, क्यों अभी जो हमारे सूत्र सूत्रों द्वारा एक जानकारी बड़ी मिली है, जो दिल्ली से यहाँ पे जो टीम एक्सपर्ट की पहुंचने वाली है उनके साथ जनरल बीके सिंह केंद्रीय राज्य मंत्री भी साथ साथ हैं, यानी कि एक से डेढ़ घंटे में जनरल बीके सिंह यहाँ पहुंच सकते हैं और उनके साथ जो एक्सपर्ट की टीम साथ आनी है वो उनके साथ आ रही है दिल्ली से। ये बड़ी बड़ा अपडेट अभी जानकारी आई है सूत्रों के हवाले से ही, ये पूरी हमारे जो सूत्र हैं उन्होंने अभी हमें ये जानकारी दी है कि बीके सिंह, जनरल बीके सिंह कुछ ही देर बाद यानी एक से डेढ़ घंटे बाद दिल्ली से यहां पहुंच सकते हैं। हवाई जो यहाँ पे जो हेली हेली पैड है उसमें उनका हवाई जहाज पहुंचेगा, उसके बाद वहां से वो सड़क मार्ग से यहां पहुंचेंगे और जो रेस्क्यू में जो व्यवधान है उसके लिए पूरी एक एक्सपर्ट की टीम उनके साथ है। अब वो ये तैयार देखेगी कि क्या कुछ अब रेस्क्यू में होगा। तो यानी कि अब जो एक बड़ा अपडेट हम अपने दर्शकों को दिखाएंगे कि कुछ ही देर बाद जनरल बीके सिंह यहां पहुंचेंगे और उनके साथ एक एक्सपर्ट टीम भी साथ होगी। जी
बिल्कुल सत्येंद्र, और ये देखा जा रहा है कि जल्द से जल्द जो टेक्नीशियन टीम है वो पहुंचे ताकि आगे इस काम को बढ़ाया जा सके, क्योंकि जब तक इस सरिये को नहीं हटाया जाएगा तब तक उस पाइप को अंदर नहीं इंसर्ट किया जा सकता है। और इसी बात का इंतजार किया जा रहा है ताकि जो भी मुश्किलें आ रही हैं उस सरिया को हटाने में उसको जल्द से जल्द दूर किया जाए। और जैसा कि अनुपम भी बता रहा है कि अलग अलग जगहों से एक्सपर्ट पहुंचने वाली है ताकि इस काम को, इस रेस्क्यू को पूरा किया जा सके। दीपांकर भी हमारे साथ लगातार है। दीपांकर, क्योंकि बार बार यही कहा जा रहा है जिस तरीके से सरिये को हटाने का प्लान किया जा रहा है, जो एक्सपर्ट की टीम वहां पर पहुंच रही है, इस हिसाब से यह अनुमान लगाया जा सकता है कि और वक्त लग सकता है जब उन मजदूरों को टनल से बाहर निकाला जाएगा। ऐसे कहा यह भी जा सकता है कि एक एक पल कितनी मुश्किल, कितनी भारी नजर आ रही है यहां पर।
हाँ, बिल्कुल चांदनी, क्योंकि 12 तारीख को जब ये घटना यहां पर घटी थी तभी से इस बात को लेकर प्रशासन और सरकार अलर्ट थे कि कैसे इस रेस्क्यू ऑपरेशन को आगे बढ़ाया जाए। लेकिन जो बात हम लगातार कर रहे हैं कि अपनी तरीके में एक अलग नई तरह की घटना थी और किसी को इस घटना का कोई एक्सपीरियंस नहीं था। देश में भी हमने नहीं देखा कि इस तरह की घटना कहीं टनल में हुई हो जहां इकतालीस मजदूर इस तरीके से फंसे और उन्हें फिर बचाने की जद्दोजहद यहां पर हो। और कल जो भास्कर खुलबे बात कह रहे थे, भास्कर खुलबे यही बात कह रहे थे कि अब तक मशीन ने काम किया, ऑगर मशीन ने। ऑगर मशीन अब जो 12 मीटर है, ये ऑगर मशीन के लिए एक बड़ा चैलेंज है। और कल रात जब हरपाल सिंह जो यहां पर एक प्राइवेट टेक्निकल एक्सपर्ट है, उन्होंने जो बात कही, उन्होंने कहा कि अब जो भी अंदर काम होगा वो जो 800 एमएम की पाइप गई है उसके अंदर से जाके उस सरिया को काटा जाएगा, क्योंकि ऑगर मशीन तभी काम कर पाएगी जब वो सरिया वहां से हटाया जाएगा। तो जाहिर तौर पर जो मजदूर इस वक्त अंदर हैं पिछले बारह तारीख से और आज बारह दिन उनको यहां पर हो चुके हैं, उनके साथ दिक्कतें जरूर हैं और ये बात सभी लोग समझ रहे हैं, चाहे सरकारें हों, आम लोग हों, यहाँ पर जो टीम्स हैं सभी को पता है और उनसे जो बातचीत हुई है उनको भी पता है कि बाहर से ऐसी कोशिशें चल रही हैं कि उनको किसी भी तरीके से जल्द से जल्द निकाला जाए। लेकिन जो बात अनुपम और सत्येंद्र कह रहे हैं और जो आपने भी कही कि ये समय बता पाना कि कितना समय इसमें और लगेगा, ये अभी किसी के बस की बात मैं कहूंगा नहीं है। कोई भी ये तय वक्त नहीं बता सकता कि कितने समय में ये टनल ओपन हो जाएगी और कब मजदूर बाहर निकलेंगे। ये आज का दिन भी हो सकता है, ये कल का दिन भी हो सकता है। कल एक ग्यारहवां दिन ऐसा दिन था जिस दिन एक बहुत बड़ी उम्मीद जगी थी, जब 24 मीटर से आप यहां पर 45 मीटर तक पहुंचे थे कि अब 12 मीटर जल्दी क्रॉस हो जाएंगे, लेकिन वही 12 मीटर अब सबसे बड़ा हर्डल बने हैं। तो 12 तारीख को फंसे थे 12 मीटर और आज 12वां दिन, तो क्या 12वें दिन कोई अच्छी खबर आएगी? और आज उत्तराखंड में इगास का पर्व है और उत्तराखंड में अगर देखें जब से टनल में यह हादसा हुआ, यहां पर लोगों ने दिवाली भी नहीं मनाई और राज्य सरकार ने भी अपने तमाम कार्यक्रम यहां पर कैंसिल किए, मुख्यमंत्री खुद यहां पर डटे हुए हैं। तो आज एक उम्मीद जरूर की जानी चाहिए कि ये सक्सेस मिलेगी चांदनी और ये इकतालीस मजदूर बाहर आएंगे।
ठीक है, और लेकिन अपडेट अपने दर्शकों को दे दें कि अंतिम दौर में पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, लेकिन साथ में ये भी खबर मिल रही है कि उत्तरकाशी आएंगे मंत्री वीके सिंह। ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, अपडेट, अपडेट दे रहे हैं आपको। दिल्ली से टेक्नी, टेक्निकल टीम के साथ पहुंचेंगे, रेस्क्यू ऑपरेशन का जायजा लेंगे वीके सिंह। बताया जा रहा है कि कुछ ही वक्त के बाद वो पहुंच जाएंगे, क्योंकि पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो अंतिम दौर में है और सभी सहयोगी हमारे जो है वो ग्राउंड जीरो पर बने हुए हैं, इनके पास वापस लौटेंगे।